Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो के अंदर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि बहुत सारे बच्चों का ये गोल होता है कि उनको हायर एजुकेशन करके abroad सेटल होना है। तो क्या सर अगर हम India से MBA करते हैं तो क्या हमारी डिग्री abroad मानी जाएगी, क्या वहाँ पे हमें जॉब मिल सकती है, क्या वहाँ पे हम सेटल हो सकते हैं? इन सारी चीज़ों के बारे में भी हम आज की वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इसके अलावा फ्रेंड्स हमारा जो लाइव Foundation batch है उसके अंदर एनरोलमेंट स्टार्ट हो चुकी है। वो 15th January से batch स्टार्ट हो रहा है, थर्टीएथ नवंबर तक वो चलेगा। Live classes उसके अंदर होंगी मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को रात में 9 से 11। 1 मंथ CAT रिवीजन वर्कशॉप्स भी उसके अंदर आपको मिलती हैं। Daily assignments and complete study material 11 books का सेट मिलता है। रिकॉर्डिंग सारे लेक्चर्स की मिलती है, एक एक्सक्लूसिव डाउट फोरम मिलता है, इंडिविजुअल पोर्टल टेस्ट मिलते हैं, focus on CAT and non CAT exam रहता है, जीडीपीआई वैट की वीडियोज मिलती हैं, detailed action plan for 300 days मिलता है। इस तरीके की कुछ 11 बुक्स आपके घर पे कोरियर के थ्रू डिस्पैच कर दी जाती हैं। वैसे तो इसकी फीस 35,000 रुपीज़ है, लेकिन अभी आप इसको अर्ली बर्ड ऑफर में 27,500 रुपीज़ में एनरोल कर सकते हो ताकि आप इस बेनिफिट का फायदा उठा सको। आपको हमारी वेबसाइट पे विजिट करना है और वहां से जाके आपको एनरोलमेंट करनी है। बाकी सारी डिटेल्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें abroad की, बहुत सारे बच्चों के माइंड के अंदर होता है कि सर हमें abroad सेटल होना है। तो अगर हम बात करें कि यार कुछ पॉपुलर डेस्टिनेशंस जहां बच्चे जाते हैं, तो फॉर एग्जांपल यहाँ जहां बच्चे सेटल होना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यूएसए हो गया, यूएसए के साथ ही आप कनाडा को इंक्लूड कर सकते हो, फॉर एग्जांपल यूके हो गया, जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया, यूएई में दुबई अबू धाबी हो गया या कतर हो गया, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, या बहुत सारी यूरोपियन और भी कंट्रीज़ हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ जहाँ बच्चे सेटल होना चाहते हैं। कुछ पॉपुलर डेस्टिनेशंस है जहां जाके लोग, अ, फॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या सेटल होना चाहते हैं। अगर आप ऐसी सिचुएशन में हो कि हाँ यार आपको abroad जाके आपका ऐसा माइंड है कि आपको abroad जाके सेटल होना है, तो abroad जाके अगर आपको जॉब चाहिए तो किस तरीके से ये मिल सकती है, इसको भी हम समझते हैं। बहुत बार ये होता है कि आपको कैंपस प्लेसमेंट भी abroad की मिलती है। फॉर एग्जांपल बहुत सारे MBA कॉलेजेस के अंदर होता है कि जो कंपनीज आती हैं उनको लोग ऐसे चाहिए होते हैं जो उनके फॉरेन ऑफिसेज के अंदर वो रिक्रूट करते हैं। सो, यहाँ से भी आपके पास ऑप्शन है कि अगर आप उन जॉब्स के अंदर अप्लाई करो, खासकर अगर आपने MBA in international business किया है, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं abroad जाने के। तो अगर आपके पास यहाँ से अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप यहाँ से ग्रैब कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारी कंपनीज रिक्रूट करती हैं बच्चों को ताकि वो यूएसए के ऑफिस के लिए, अपने यूके के ऑफिस के लिए या यूरोपियन कंट्रीज के ऑफिसेज के लिए या मिडल ईस्ट के लिए वो रिक्रूट करती है, तो यहाँ से एक ऑप्शन हो सकता है। दूसरा, बहुत सारे बच्चे खुद भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जब आप जॉब सर्च कर रहे होते हो लिंक्डइन पे या किसी और प्लेसमेंट एजेंसी के थ्रू आप खुद अप्लाई कर सकते हो फॉरेन कंट्रीज के अंदर जॉब्स के लिए, वो भी आपको कंसिडर करते हैं। इसके अलावा बहुत सारी कंपनीज भी प्रोजेक्ट्स के बेसिस पे या और भी चीज़ों पे बच्चों को बाहर भेजती हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप किसी, आज आपने एक एमएनसी को ज्वाइन किया, फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई भी एमएनसी एक्सवाईजी, अगर उसका प्रोजेक्ट फॉरेन कंट्री के साथ कोई चल रहा है तो उस बेसिस पे भी वो अपने एम्प्लॉयज़ को बाहर भेजती है और खासकर ये यूएसए काफ़ी भेजा जाता है इन बच्चों को ताकि वो वहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो इनके एम्प्लॉयज़ होते हैं, वहाँ पे जाके उसको हैंडल कर सके। तो ये मेजर मेजर एस्पेक्ट्स हैं। अगर आप abroad जाना चाहते हो तो किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो, तो आप कैंपस प्लेसमेंट भी कर सकते हो, खुद भी अप्लाई कर सकते हो, या अगर आपकी कंपनी भी आपको भेज सकती है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके माइंड के अंदर ये आ सकता है कि सर अगर मुझे MBA यहाँ से करनी चाहिए या बाहर से करनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ से MBA करके जाता हूँ क्या मेरी एजुकेशन को बाहर वैलिड माना जाएगा नहीं माना जाएगा? ऐसा ना हो कि मुझे बाहर जाके फिर से नए तरीके से पढ़ाई करनी पड़े। तो इट ऑल डिपेंड्स कि आप किस तरीके से जा रहे हो। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले अगर हम बात करें कि आप MBA degree यहाँ की बाहर वैलिड है या नहीं है, yes it is completely valid. अगर आपने यहाँ से किसी अच्छे कॉलेज से MBA करी है तो उसको बिल्कुल ड्यू रिकॉग्निशन बाहर दी जाएगी, बिकॉज इंडियन कॉलेजेस जो आज टॉप बी स्कूल्स हैं उनका इंफ्रास्ट्रक्चर, नाम, प्लेसमेंट्स, एल्यूमिनाई नेटवर्क ग्लोबली फैला हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि ये कॉलेजेस ऐसे कोई छोटे मोटे कॉलेजेस हैं जिनको कोई जानता नहीं है, बहुत रिप्यूटेड कॉलेजेस हैं जिसकी वजह से इनकी जो ग्लोबल प्लेसमेंट है, एन I R F ranking है, क्यू एस यूनिवर्सिटी की रैंकिंग है, बहुत सारी अलग अलग जो रैंकिंग्स है उसके अंदर ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो अब लेकिन क्या एस्पेक्ट्स आपको अपने माइंड के अंदर ध्यान में रखने हैं? अगर आप टॉप कॉलेजेस से करते हो, फॉर एग्जांपल I am से, I S B से, एफ एम एस से, आई I T से, एस पी जैन से, एम डी I से, एक्सएलआर आई से, I F T से, तो काफ़ी गुड डिमांड आपको abroad मिल सकती है, बिकॉज फॉरेन कंपनीज भी ड्यू वेटेज देती है और इनको अच्छे से पे भी करती है। और ऑल्सो आपको मेक श्योर करना है कि आप जो भी यहाँ से पढ़ाई कर रहे हो वो आपकी डिग्री या डिप्लोमा A I C T E approve होना चाहिए, बिकॉज अगर आपकी A I C T E approve degree या डिप्लोमा है तो उसकी ड्यू रिकॉग्निशन रहती है। अगर आपने ऐसे ही किसी प्राइवेट कॉलेज से कर लिया जो रिकॉग्नाइज नहीं है तो प्रॉबेबली शायद उसको कोई कंसिडर ना करे। इसके अलावा foreign companies relevant work experience, skill set, extra courses भी, ये सारी चीज़ें भी देखती हैं, जिसके अंदर आपको अप्लाई करने से पहले वो सिर्फ आपकी एजुकेशन नहीं देखती, वो देखती है कि वो जिस जॉब के लिए आपको रिक्रूट करना चाह रहे हैं क्या उसके रिलेटेड आपके पास रेलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस है, क्या आप उस जॉब प्रोफाइल के अंदर सेटल हो पाओगे, क्या आपके पास वैसी स्किल्स हैं, क्या आपने कुछ एक्स्ट्रा कोर्सेज करे हैं, या किस तरीके से आपने अपने लास्ट जॉब के अंदर परफॉर्म किया है, या रिक्रूटमेंट के टाइम पे उन्होंने जो आपको टेस्ट दिए हैं उसमें आपने कैसा परफॉर्म किया है, क्या आप रेडी हो बाहर जाके सेटल होने के लिए, क्या आप उस कंपनी के साथ लॉयल्टी शो करोगे। तो ये सारी चीजें डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉरेन कंपनीज रिक्रूटर्स देखते हैं जब वो जॉब देते हैं। तो इसीलिए इस बात में आपको ध्यान में रखना है कि as far as securing a job in foreign country is concern, ये एक डिफिकल्ट टास्क हो सकता है, लेकिन वैलिडिटी ऑफ द डिग्री से आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब भी एक फॉरेन कंट्री सेटल होने का डिसीजन है उसके अंदर काफ़ी ये चैलेंजेस और बहुत सारे कंप्लाइंसेज होते हैं। बट आपको अगर आपने किसी टॉप कॉलेज से अपनी एजुकेशन करी है, किसी बहुत अच्छे कॉलेज से आपने एजुकेशन अपनी करी है, तो किसी भी तरीके से आपको अपनी वैलिडिटी, डिग्री की वैलिडिटी, डिग्री की यूजफुलनेस से घबराने की जरूरत नहीं है, बिकॉज वो डिग्री ग्लोबली रिकॉग्नाइज करी जाती है और उसके बेसिस पे ऐसा नहीं है कि आपको कोई डिसएडवांटेज दी मिलेगी, आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आप अपने माइंड से फ्री होके abroad सेटल अगर होना चाहते हैं, अगर ये आपका डिसीजन है, तो आप इस डिग्री के बेसिस पे भी हो सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने डिस्कस किया कि क्या यहाँ से अगर आप MBA करते हो तो बाहर आपको जॉब मिल सकती है। तो वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक ज़रूर करना, प्लीज़ अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना, प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे ज़रूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको हमारे पेन ड्राइव कोर्स या लाइव बैच में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। और अगर आपकी कोई भी query है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot, all the best, God bless you.